बोली गुरु गौरखनाथ महाराज की जै हो अब तिरिया राज में गुरु गौरखनाथ जी महाराज तबलची काडू पधारन करकर के गुरु महाराज को आवाज लगाते हैं कैसे तबला बजा रहे हैं और अपने गुरु को याद करहें गुरु जी अगर आप मेरी कुरुन पुकार सुन रहे हैं तो आप मेरे साथ चलो आपके बगारे पूरा नात्समपरदाय सुना है कैसे अपने गुरु महाराज से हाज जोड़ कर विंती करहें कैसे तमादम तबला बाजे जे तेने जती मचंदर ना थे तमादम तबला बाजे जे तेने जती मचंदर ना यो तिरिया राज में गिर्या गुरू ने इबे बचाओंगा मैं तिरिया रूप सजा के मैं इनका पिंड छुटवाओंगा मैं तिरिया रूप सजा के मैं इनका पिंड छुटवाओंगा ओ गुरुने यादे दिलावे, दोलक पेमारे दोनु आठे दमा दमत बलाबाचे जे तैने जटी मचंदर नादे दमा दमत बलाबाचे जे तैने जटी मचंदर नाद गुरू मेरा सबते न्यारा गुरू बिन सुनना लाग है मन यो सारा सने सार ओ गुरूने लिवण खा तिरे आईसे बाबा गो रखना थे दमादम तपला बाचे जे तैने जती मचंदर नाथ चरण की दूली मिल जा गुरू जी हो जा बावते पार गुरू जी दिल से दिल तै मिल रे से तेरे मेरे तारे गुरू जी छोटू कोन्या मैं मरती दम तक तेरा साथे तमा तम तपला बाचे जे तैने जती मचंदर नाथ तमा तम तपला बाचे जे तैने जती मचंदर नाथ आरे ला रा ला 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 गुरुजी मेरे सिंग पुरे मैं दूने पैया जाने एक बार मचंदर गो रख आवे सालेंगे आड़े भंदारे मचंदर गो रख आवे सालेंगे आड़े भंदारे होई अमिती को रख तेरा प्यारा दर्द्यों नई इसके सिर पैहा अमादम तबला बाचे शेतेने जदी मचंदर गो रख आवे अमादम तबला बाचे शेतेने जदी मचंदर गो रख आवे भंदारे